हेलो गाईज, विल्कम टू अचीव आईएस, मैं नेम ही जयू श्मिटी आपके सामने पेश है 14 फर्वरी 2020 का ट्रिब्यून के दो आटिकल्स बेसिकली 14 फर्वरी को मैंने नहीं लिये थे, तो मैं आज ये ले रहा हूँ नोलेज से भरपूर ये वीडियो होगी, आपको बहुत कुछ में समें बताने जा रहा हूँ चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले, जो हमारे एडिटोरियल है, क्लीनेजिंग पॉलिटिक्स हमारे देश में क्रिमिनल बेग्रोंड वाले नेता काफी जादा है, जो हमारे पॉलिटिशन्स है, बहुत सारे ऐसे जिन पर क्रिमिनल चार्जेज लग रहे हैं जैसे दिल्ली के जो नए इलेक्टेड एमेलेज हैं, आदे उनमें सीरेस चार्जेज से उन पर सीरेस चार्जेज लगे हैं, जिन पर रेप, अटेम्ट टू मडर और कई सारे ऐलिगेशन्स क्राइम्स के लगे हैं, जैसे उन्होंने वुमिंग के अगेंस्ट कई सारे इलेक्शन के द्वारा, आज लोग सबा के जो एमपी हैं, 40%, 40% के क्रिमिनल चार्जेज उन पर लग रहे हैं, ऐसे तो जो पोलिटीशन्स हैं, जिन पर कन्विक्ट हो जाते हैं, जिन पर आरोप सिद्ध हो जाता है, वो इलेक्शन नहीं लड़ सकते हैं, लेकिन जब तक ट अबाश कर देता है, कानून तोड़ने वाले कानून बना देते हैं, और कई सालों तक वो इलेक्टरोल सिस्टम में प्रजेंट रहते हैं, इस इलेक्टरोल सिस्टम को क्लीन करने के लिए, सुप्रीम कोट ने पहले भी कई इनिशेटिवस उठा हैं, एलेक्शन कमिशन ने पहले कई निशेटिव उठाए हैं लेकिन हाल ने मैं सुप्रीम कोट ने इस चीज को पहले से ज्यादा सीरिसली इस चीज को लिया और कहा कि जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं वह अपनी जो लीडर्स हैं पहले तो यह था कि जो क्रिमिनल कैसे जिन पर वह अपनी बेग करूँगा और साथ ही साथ अपनी वेबसाइट पर उनकी डिटेल डालूँगा कि कौन-कौन से कंडिडेट्स मेरे हैं जिन पर किमिनल कैसे लग रहे हैं और साथ ही साथ सबसे बड़ी चीज जो इसवार हुई है सुप्रिम कोट ने कहा है कि इतना ही नहीं आप ये भी बता इसले कि बताना पड़ेगा कि आपने क्यों इंको प्रफरेंस दी क्या उनकर है क्या उन में मेरिट्स हैं क्या एसा कंडिडिटे से क्रिमिन घquinho लग रहा है कि इंको रीजन बताना पड़ेगा सुप्रिम कोट ने बार बार यह कहा है कि एक वोटर का डेमोक्रेटिक राइट है try to know about candidates criminal antecedents criminal cases कितने ज्यादा है candidates पर यह जानना काफी ज्यादा जरूर है अब basically कई बार challenges पहले आते थे कि दो पार्टी हैं दोनों पार्टी के नेता मैदान में खड़े हैं और दोनों पर criminal charge लग रहे हैं तो newspaper में information publish करने के बावजूद भी कुछ नहीं होता था क्योंकि दोनों नेता अगर criminal charge phase कर रहे हैं तो दोनों नेता अब एक कैसे चुनेंगे criminal cases पर दोनों पर charge लग रहे हैं तो फिर जो है वो मतलम नहीं रह जाता दूसरी चीज वोटर्स अगर पार्टी को देखके वोट दें कि बाई मैं अगर किसी पार्टी की इमेज को देखके वोट दे रहा हूं तो चाहे जो candidate मेरे एरिया में खड़ा हो रहा है उस पर criminal charge उस पर मैं जहान नहीं दूँँगा ये वोटर्स का mindset होता है तो ये जो details होती है अगर इस तरीके से आएंगी कि न्यूस पेपर में तो ये वोटर को एक चोईस देती है कि किसके लिए वोट करें नहीं करें लेकिन उसके बावजुद मैंने उसको बता दिया मालों दो अगर candidates और दोनों पर criminal charge लग रहे हैं तो वोटर करते हुए सारे publication ये जो directions इन लोगों को दिया कि आप criminal detail अपनी बाहर में डालेंगे हाला कि ground level पे बहुत कम काम ऐसा हुआ है जमीनिया की कति है कि न्यूस पर से मैंने रास तक नहीं देखे कि कोई candidate के बारे में चुनाव से पहले कोई जान कर रही हो तो parties जो हैं और जो contestants है वो काफी हिच-किचा आते हैं करने से क्योंकि obvious reason ये है कि उनका जो चुनाव है वो हर सकते हैं होता election commission को ऐसी powers देनी चाहिए कि candidates को hand to hand disqualify कर सके parties को deregister कर सके अगर parties बात नहीं माने तो deregister ही कर सके इतनी powering को देनी पड़ेगी और अगर electoral offenses होए उसको power देनी पड़ेगी voters को अंधेरे में नहीं रखा जाए इस पर सुनिष्चित तरीके से काम करना होगा judiciary नहीं executive ही नहीं बलकि legislature संसत को भी साथ में आना पड़ेगा विधान सभाव को भी साथ में आना पड़ेगा कानून ऐसे पारित करने पड़ेंगे सुप्रेम कोट ने हाली में सारे राज्यों को जानकरीदी direction दिया कि आप जो electoral जो candidates हैं उन पर जो criminal charges लगे हैं उनको solve करने के लिए अलग से fast records बना ही है यह भी अपने आप में transformative order है अपने आप में transformation कर रहा है Supreme Court काफी अच्छी चीज है चलिए एक बार इसके बारे में detail में extra knowledge हम ले लेते हैं criminalization politics Supreme Court के क्या effort रहे Supreme Court ने बार बार कहा है कि शुद्धता रहनी चाहिए विधान सभाहों में 2002 में इसने कहा कि जितने भी candidates हैं 2002 में कह दिया था कि returning जो officer है जो आपका election commission में जो officer रहता है उस पे आप अपनी सारी criminal cases की जानकरी उनको दो गए नोटा आया नोटा के कहा कि नोटा हम इसले ला रहे हैं नम नन अफ दा भो ताकि आप एक बार सोचो कि आप जो अपने criminal background से लोग पार्टी चुना में उतार दें लोगों को वोट दे रहे नहीं दे रहे तो जोदा में एक रेंड मांग जज़बेंट में सुप्रीम कोट ने बात एक्सेप्ट की कि क्रिमलाइजेशन वाली सारे राज्यों को कि फास्ट्र कोर्ट सिस्तापेती जाएं क्योंकि सबसे महत्वे वाली बात यहीं है कि हमारे चुनाओ साफ तरीके से हो कानून तोड़ने वाले कनून बनने लग जाएंगे तो डेमोक्रेसी खत्रे में पड़ जाएगे डाटा है एस्सोशेशन ओफ डेमोक्रेटरी रिफॉर्म्स का इलेक्शन कमिशन का जो डाटा है उसका अनलेसेशिस ने किया है कि आज के लोग सबा में तरीब 40 परसेंट यह डाटा थोड़ा पूरणा हो चुका है क्योंकि अभी 40 परसेंट लोग हैं वो क्रिमिनल केसे फेस कर रहे ह लोग सबा में जिन में से 113 तो सीरियस क्रिमिनल चार्जेस कर रहे हैं टेम्टू मटर रेप्स और सीरियस जो के ओफेंसेश है अगेंस वोमें यह नंबर जो है यह धिरी धिरे बढ़ता चले गया और यह काफी ज्यादा सीरिस केसे सामने निकल के क्यों है कारण क्या है जा दिया जाता है कि किमिनलाजेशन भढ़ जाता है वोट बेंकिम बात करूं तो आज जिस तरीके से चुनाओं होते हैं एक गरीब पड़ालिखा एजुकेटर वोट एक कह सकते हैं आप रिफॉर्मर चुनाओं नहीं जीत सकता बिना पैसो के आज सकीकत यह है कितनी भी आ बात कर लो चुनाओं वही जीता है जिसके पास पैसा हो बावर हो मैं सबकी बात नहीं कर रहा है लेकिन उन में से वह होते हैं जिन पर सीरियस चार्जेश लगे होते हैं या वी वास्ता और हर कोई बेगुना तो नहीं हो सकता जैसे प्लिटिकल पार्टी कहती है कि यह चार लेकों गुवर्नेंस में लेकों गयरणेंस हैं इ Zhong कर लो आंजाता है ऐलक्सिन कमीशन जो है उसको यह ही पावर्टी को डिरेजिस्टर कर सकें कट्डिईत्व कर सकें केवल इशूज डालनेसे से कुछ नहीं होगा नोटिसेज और समन्न करने से कुछ भी नहीं हो गा तीन option आपके सामने है political party पहली बाद तो ऐसे लोगों को ticket ना दे दूसरी बाद जिन पर serious cases के लगे वे वो election ना लड़े fast track course इस्तापित की जाए fast track course पर काम चल रहा है political party अपना काम नहीं कर रही है और और आरपी एक्ट में भी ट्रेक करने में मुश्किल हो रही है अभी पता चलाता है कि दिली जुनाव ते उसमें 27 87 करोड के electoral bond में पैसा क्या था करीब कुछ ऐसा ही था और काफी पैसा जाता है बहुत भर-बर के पैसा जाता है electoral bond का एक अलग इशू है वो कभी और समझेंगे अच्छा इशू है election commission of India को power दी जाए कि political parties के financial accounts को audit की जाए कर सकता हूँ और political party के finance को RTIE के अंदर लाया जाए है ये शुरू से ही एक मांग उठ रही है कि RTIE के अंदर political parties के finance को लाया जाए broader governance की जाए ताक कि criminal politicians पे water depend नहीं रहे अब water depend क्यों रहेगा माल लो आपके सामने दो candidate दोनों पे criminal charge फिर किसको चुनोगे आप तो यही बात ना इस वजए से यह और एक तो election commission का जो मिलना जूड़ा है यह political parties से क्रिमनल से corruption जो इसको तोड़ना पड़ेगा election commission को independent power बनाना पड़ेगा toothless tiger यह है उससे काम नहीं चलेगा और election commission जब candidates को form देता है कि यह form फिल करो कि आपके cases बताओ कौं कौंजे चल रहा है यह step जो हुआ यह बहुत अच्छा है और इसको अगर apply डंक से किया जाए तो बहुत बड़ा यह reform साबित हो सकता है चलिए दूसरे डिटोरिल के हम तरफ हम बढ़ते हैं regulating medical devices पेशेंट सेफटी के लिए एक positive कदम उठाया गया सरकार के द्वारा जो medical devices हैं उनको अब एक तरीके से drugs कहा जाएगा एक definition जो drugs के उसके अंदर यह devices आएंगे आपको अजीब सा लग रहा होगा लेकिन यह करना जरूरी था और इसके तहत medical devices का purview अब drugs और cosmetic acts में किया जाएगा यह positive step है स्वागतनी योग के कदम है और चूंकि इसकी वज़े से medical devices अगर इस act में आते हैं तो कई सारी standards इंको मीच करने पड़ेंगी quality को बनाए रखनी पड़ेंगी क्योंकि इस act में आने का मतलब है कि अब इन पे जो है regulation हो सकता अब तक इन पे regulation दंग से नहीं हो सकता थ यह ऐसा लिया किया Johnson & Johnson का case आया था इसके बारे में हम detailed अभी study करेंगे चिंताय थी सरकार को थी कि patient safety का काफी हलके में लिया जा रहा है जिसमें अगर device की quality किस तरीके से regulate की जाए तो फिर जो है इस वज़े से doctors भी नए-नए devices चेक नहीं करते है नए-नए products नए-नए companies के चेक नहीं करते हैं क्योंकि device की quality का कोई कानून नहीं है अगर device की quality मालो medical device कोई company उन्हें उतार दिया और medical device harmful है तो डॉक्टर को पता है कि इस company की कोई जिमेदारी नहीं होगी मेरको पुलिस वाले धर लेंगे आके तो डॉक्टर नए products चेक नहीं करता और पुराने devices अगर यूज लेगा तो टेक्नलोजी का advancement तो समय समय पर कर देना चाहिए ना तो ये भी एक वज़े devices अगर drugs and cosmetic act में आ गए तो अब इनके उपर निगरानी रखी जा सकती है central drugs standard control organization के दोरा इसके बारे में हम पढ़ेंगे domestic medical device जो इंडस्ट्री है जो worth billions of rupees है वो अब बढ़ जाएंगी क्योंकि अब काफी ज़्यादा फायदा इनको होगा medical device इंडस्ट्री में कर quality आएंगी तो जो डॉक्टर से ने ने प्रोड़क्स चेक करेंगे क्योंकि अब उनकी जवाब दरी तही हो गई लेकिन excellence अचीव हो सकती है और department को excellence की एक वज़े बतानी पड़ेगी इन manufacturers को कि देखो devices आप लाओगे तो doctors आप यूज करेंगे लेकिन licensing राज या inspector राज में यह तबदील ना हो जाए इसके चिंता रखनी पड़ेगी क्योंकि अगर drug जो inspectors है वो अगर परिशान करेंगे medical device manufacturers को या doctors को तो inspector राज जाएगा और काफी ज़दा मुश्किल हो जाएगी अब सब आपके medical devices condoms वगेरा जो आपके contraceptives हो गए जो आपके cotton swaps हो गए thermometers से लेकर high-tech implants हो गए radio diagnosis machines हो गई engineering items हो गए यह सब drugs नहीं है क्या सकते हो आप logical है लेकिन इनको regulation में लाना था इस वजह से definition को दूर रखके एक बार हमने patient की safety को सोचा और इनको अब हमने regulatory framework के अंदर लाने की सोचने कोशिश किया है चोटे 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 अब एक चैलेंज तो आपको inspector राज का दिखा एक इसका चैलेंज यह दिखा आपको कि जो चोटे चोटे जो small scale thumbs हैं जो medical devices बना रही हैं वो अंदर नहीं आपाएंगे क्योंकि काफी costly होगा कि उस medical devices को register करवाएं फिर इंस्पेक्टर राज वाला की मान लोगर उन पर छापा पड़ा तो फिर जबर्दस्ति उनको परिशान किया जा सकता है पैसे मांगे जा सकता है लेकिन यह आद्या दूरे rules के कुछ नहीं होगा हमको इंस्पेक्टर राज नहीं आए यह देखना पड़ेगा accountability डॉक्टर की भी तई होनी चाहिए और बेनेफेक्टर की भी तई होनी चाहिए यह जो इसका implementation है अब devices का किस तरीके से होगा यह बहुत बड़ा challenge है CDS CO के लि बड़ी बड़ी कंपनियां बड़े बड़े doctors medical experts इसको पैसा खिला देते हैं इनके officers को इनके जो authority काम करती है और यह ढंक से drug check नहीं कर पाती तो medical devices अभी इसके अंडर आगे तो अब देखते हैं कि medical devices वास्तों में इसके ढंक से आरे नहीं आरे जब अगर इसके organization के अंदर अगया अगर नहीं आरे तो उसका मतलब अभी corruption है इस body में सुधार लाना जरूरी है क्योंकि जरूरी था unregulated अगर devices होंगे तो patient के treatment के साथ health के साथ खिलवाड है लेकिन इसके challenges भी है इसकी positive outcome भी है अब देखना पड़ेगा किस तरीके से ground level पे काम होता है चलिए एक बार article में बात पढ़ आज present ये order आने से पहले 23 medical devices drugs कहे जाते थे 23 medical devices नया जो notification आया उसकी वजे से medical devices की definition काफी बढ़ी हो गई अब वो devices जो की diagnosis, monitoring, treatment, किसी injury की या किसी disability की investigation, replacement या कुसी कोई भी psychological process हो और drugs के definition में आयेगा अब तक के वल तेज डिवाइसे जाते थे लेकिन अब implantable medical devices जैसे की knee implants, CT scan, MRI equipment, defibrillators, dialysis machines, PT equipment, x-ray machines इसके अंदर आ जाएंगे जरूरी है क्योंकि aim यह है कि हम सारे medical devices को इस तरीके से regulate की है, की जाएं कि quality यह match करें क्योंकि अगर किसी act के अंदर यह नहीं आएगा, किसी organization जो हमने बात की तो इसके अंदर नहीं आएगा, central drug standard control organization के अंदर तो इसके उपर निगरानी रखने वाला कौन होगा, अब अगर अगरी act के अंदर आया है, और act की जो authority अगर वो इस पर check कर सकती है, तो इससे इनको certificate दिया जाएगा, medical devices का manufacturing के लिए, import के लिए, sale के लिए, positive impact होगा, कि जो possible impact, positive नहीं, यह चीज हमने पहले भी पढ़ी थी, तो जो small scale firms हैं, जो unorganized है, जिनके बास इतना पैसा नहीं है, कि इतने regulatory framework मान सके, तो उनको काफ़ जाधे दिक्कते आएंगे, और जो high tech, diagnostic machines हैं, वो large players के दोरा dominated है, उनको भी दिक्कते आएंगे, और कई बार यह देखा जाता है, कि rules काफ़ी strict हैं, और अगर इंका पालन नहीं किया गया, तो criminal offense माना जाएगा, और drug inspector काफ़ी जाधा परि कि patient की health के साथ खेलवाण नहीं होगा, manufacturer's की accountability तहीं होगी, manufacturer's की दवाब देगी तहीं होगी, और जो devices आएंगे, highly certified आएंगे, लेकिन मैं आपको बताता हूँ, इतना कठीन क्यों है medical devices को control करना, क्योंकि medical devices और drugs अलग अलगे, medical devices मालो अभी एक case आयता, मैं case की बात करता इसमें क्या हुआ कि Johnson और Johnson ने अपना एक device निकला, पिनेकल, ये पिनेकल बेसिकली जब भी body में इलाज किया जाता है इसके द्वारा, इसके, इस instrument से कोबाल्ट, क्रोमियम आयोन निकलते थे, अब Johnson और Johnson का ये इस instrument था, जिससे कोबाल्ट और क्रोमियम आयोन निकलते थे, उसके वज़े से blood में metal poisoning होने लग गई, बेन काफी ज़दा भढ़ गया और body organs को damage होने लग गया, ये equipment ना केवल भारत में बलकि कई ज़दा देशों में sky fact हुआ, USA में तो काफी कड़क, tight regulation है, तो काफी ज़दा पैसा इस company को वहाँ के, लोगों को देना पड़ा, compensation देना पड़ा, इंडिया में ये case अभी भी चल रहा है, company ने government के order को challenge कर दिया, और 4700 patients को treat करने से मना कर दिया, जोंसन और जोंसन इस चेज का फायदा उठा लिया, हमारा कानून यहाँ पर सही नहीं था, इसके तहत हम अब devices को drugs and cosmetic acts में लाएंगे, ताकि हम इस जोंसन और जोंसन के मालिक को पकड़के जेल में डाल सके है, drugs standard control organization, central, यह basically central drug authority है, जिसको function central government देती है, drugs and cosmetic act के जाएंगे, इस act में कोई भी जो drug आया है, कोई भी devices आएगा, उन पे सारा checking कौन करेगा, यह, central drugs standard control organization, इसके functions है, drugs के import, approval और clinical trial पर इसका regulatory control है, license भी यह देता है, और इसको as a central licensing approving authority कहा जाता है, central licensing approving authority, national pharmaceutical pricing authority एक अलग चीज़ है, यह basically department of pharmaceuticals के अंदर आती है, जो कि ministry of chemicals and fertilization के अंदर आता है, 1997 में बनी थी, यह drugs की prices को control करता है, कि जवरत के time पे drugs की कीमते बढ़ने ही जाए, क्योंकि emergency में कई बार क्या होता है, जैसे दवाई के अगर demand बढ़ गई, तो यहाँ पे जो manufacturers है, दवाई जो बना रहे हैं, अपनी कीमत बढ़ देते हैं, ताकि उनको फायदा हो, लेकिन इस जगे नेशनल पर्मोटिकल प्रैसिंग अथॉरिटी, यह drugs की prices fix करती हैं, और यह drugs control order, 2013 के तहट काम करती हैं, और यह यह भी बताती हैं, कि कौन-कौन से drugs हैं, जो essential है, और इनको इस act के जरिए essential माना गया, उनकी prices कभी भी नहीं बढ़ सकती, तो यह जो drugs हैं, उनकी prices को monitor करती हैं, और कोशिश करती हैं, कि prices नहीं बढ़े, ड्रक्स और कॉस्मेटिक एक 1940, इसका section 3 है, जो यह बताता है कि medical devices, central government बताएगी, कौन से medical devices काम में आ सकता है, कौन से medical devices यूज किया जा सकता है, यह जो act है, इसके अंदर medical devices आएंगे, और इसके अंदर drugs भी आता है, यह आजदी से पहले ही आ गया था, 80 साल पहले यह act आ गया था, आप जानते हूँ, 1940 में, तो यह कानून का, यह parliament का एक act था, जो कि drugs related import, manufacturing और distribution को चेक करता है, इसका objective यह यह कि drugs जो है, और cosmetics भारत में भी करें हो, safe हो, effective हो, standards के साथ हो, parameters के साथ हो, medical devices rule 2017, यह भी आपको जान देना चाहिए, यह 2018 में effective था, आर तो 2017 में गयाता है, लेकिन effective 2018 से हुआ, medical devices पर applicable है, diagnostic medical devices पर applicable है, medical devices बेसिकली यह क्या करता है, license देता है, licensing application process online इसने कर दिया, कि सारा जो license लेना चाहते है, कोई भी manufacturer अगर medical device बना रहा है, तो इसके तहाथ ले सकता है, और कुछ regulation किये गए, तो medical devices रूल 2017 होने के बावजूद भी हमको drugs and cosmetic act 1940 में क्यों लाना पड़ा, मैंने कहा न, कि एक medical devices को control करना बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि Johnson और Johnson का case है, जिसमें 4700 patients की हालत खराब होई है, और उनको compensation देने से Johnson और Johnson मना कर रही है, जो company, क्योंकि इसका फैदा उठा रही है, और क्योंकि patients के नाम बता नहीं चल पा रहे है, एक तो सबसे बड़ा challenge है कि 4700 patients कहां गए, कहां-कहां चले गए, क्या के बिमारी हो गई, पता ही नहीं चला, तो हमको क्या एक patient का register बनाना पड़ेगा, लेकिन उसको बनाने से पहले चलेंज हमारे सामने मौझूद है, कि हमको पता नहीं कि कौन कौन्चे devices कितना harm कर रहे है, patients कहां है, और हम ज़ अब से पहली बात तो क्या है कि political will नहीं है, मतलब जैसा कि मैंने कहा कि medical जो manufacturers है, medical devices जो manufacturers होते हैं, वो काफ़ ज़्यदा कर रहे की, ये भी एक वज़ए है कि जिस वज़ए से इनको regulate करना मुश्किल है, guys ये ते मारी वीडियो, thanks for watching, jahin, God bless.